कहते हैं कि शराब घर बर्बाद कर देती है, लेकिन आजकल देश में एक शराब घोटाला पूरी पार्टी को ही बर्बाद कर दिया। शराब नीति मामले में कोई जेल जा रहा है तो कोई बाहर आ रहा है। मानो ऐसा लग रहा है कि जेल नहीं किसी पार्टी में लोग आ जा रहे हों। शराब नीति घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की मुश्किलें थमने का नाम नहीं ले रही। ताज़ा मामले में विजिलेंस विभाग की टीम ने उनके निजी सहायक विभव कुमार के खिलाफ कड़ा एक्शन लिया है। जेल में बंद दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के निजी सहायक विभव कुमार को उनकी सेवाओं से बर्खास्त कर दिया गया। विजिलेंस विभाग ने विभव कुमार के खिलाफ दो हज़ार सात के एक मामले में ये कार्रवाई की है, जिसमें उन पर सरकारी काम में बाधा डालने और शिकायतकर्ता को गाली देने या धमकी देने का आरोप लगाया गया था। विजिलेंस विभाग ने बर्खास्तगी के पीछे विभव कुमार के खिलाफ दर्ज एफ I R को कारण बताया है। ये मामला दो हज़ार सात में नोएडा प्राधिकरण में तैनात महेश पाल नामक व्यक्ति ने दायर किया था। इसमें आरोप लगाया गया है कि विभव कुमार ने तीन अन्य लोगों के साथ मिलकर शिकायतकर्ता एक लोक सेवक को उसके कर्तव्य का पालन करने से रोका और उसे धमकी दी। ये दर्ज है कि आबकारी नीति घोटाले मामले में आठ अप्रैल दिन सोमवार को ईडी ने मुख्यमंत्री के निजी सचिव विभव कुमार और आम आदमी पार्टी के विधायक दुर्गेश पाठक को भी तुगलक रोड स्थित मुख्यालय में बुलाकर दोनों से करीब छह घंटे तक पूछताछ की। दोनों से पहले भी पूछताछ की जा चुकी है। अब देखना यह है कि आगे की डगर आप एंड कंपनी के लिए कितनी आसान होगी। क्या केजरीवाल बाहर आ पाएंगे? क्या विभव की बहाली होगी? ये तो बस कोर्ट और समय ही बता सकता है।